नमस्कार दोस्तों, मैं जिस आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम आपको batane wale hain कि ration vitran केंद्र का जो शॉप होता है उसको आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं, उसका आवेदन कैसे करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, कौन व्यक्ति इसके लिए आवेदन कर सकता है, तो पूरी जानकारी इस video में देने वाले हैं। तो उसके लिए आप इस video को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पर जो भी नई अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ration Mitra dot N I C dot in की जो official website है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। Food security portal ration Mitra इस तरीके का लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। State food security portal and N F S A जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की official website है, इस तरीके का मिल जाएगा। अब थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेंगे तो ऑनलाइन बेनिफिशरी मैनेजमेंट जो हितग्राही प्रबंधक प्रणाली है उसके बारे में आपको डिटेल्स मिल जाएगा। अब नीचे में और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे कुछ बेसिक अपडेट मिल जाएगा और नीचे में स्क्रॉल करेंगे तो एक नया जो आपको दिखाई देगा, नवीन उचित मूल्य की दुकान की स्थापना एवं आवंटन। कहने का मतलब है दोस्तों कि वर्तमान में कितने भी कितने सेल्स शॉप का रजिस्ट्रेशन चालू है, कितना जो शॉप है उसका आवंटन किया जाएगा, यानी किस ज़िले में किस ग्राम पंचायत के अंतर्गत कितना दुकानें आवंटित की जाएंगी और आवेदन कब से कब तक होगा, उसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स मिल जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों कि ration वितरण केंद्र कितना खोलना है, किस डिस्ट्रिक्ट के किस जनपद पंचायत के किस गांव में किस लोकेशन में दुकान खोलनी है, गवर्नमेंट की जो ration वितरण केंद्र होता है उसके बारे में डिटेल्स आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक और मिल जाएगा ऑप्शन, सभी विज्ञप्तियां देखें। यानी दोस्तों जो विज्ञप्तियां होती हैं यानी टेंडर होता है उसको आप यहां से देख सकते हैं। और उसके बाद नीचे में आप देखेंगे तो जो आवेदन करने से पहले आपको क्या नियम कानून पढ़ना है उसके बारे में डिटेल्स मिल जाएगा थ्री नंबर पर। और फोर्थ नंबर पे आपको आवेदन करने के लिए डायरेक्ट ऑप्शंस खुल जाएगा। तो आवेदन करने के लिए आप फोर्थ नंबर वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक करते हैं तब दोस्तों आवेदन कौन कर सकता है, किसको जो शॉप का रजिस्ट्रेशन मिलेगा, किसको आवंटन किया जाएगा, तो उसके बारे में सबसे पहले डिटेल्स मिल जाएगा। तो दोस्तों आवेदन वही व्यक्ति कर सकता है जो या तो मध्य प्रदेश जो सोसाइटी अधिनियम 1960 की धारा 10 की उपधारा 1 के अंतर्गत उपभोक्ता सोसाइटी का पंजीयन करवाया होगा, या फिर दोस्तों जो विपणन सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, या उत्पादक सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, या संसाधन सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन कराया होगा, या फिर बहुप्रयोजन सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, या फिर दोस्तों स्व महिला स्व सहायता समूह, या फिर संयुक्त वन प्रबंधक समिति, या फिर प्रथम कृषि साख सहकारी समिति सहकारिता विभाग। इन्हीं में से कोई एक व्यक्ति जिनके पास रजिस्ट्रेशन होगा उन्हीं को उस शॉप का रजिस्ट्रेशन मिलेगा। तो जिसके पास ये सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन होगा, सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र होगा और रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, वही व्यक्ति इसको आवेदन कर सकता है। जैसे कि जो व्यक्ति आवेदन करेगा उसको यहाँ पर डिटेल्स क्लिक करना है, वो यानी उसके बाद आवेदक संस्था का नाम, यानी जो संस्था का पंजीयन है जिस नाम से उसका डिटेल्स फिलअप करना है, आवेदन संस्था का पंजीयन क्रमांक, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट किस डिस्ट्रिक्ट से पंजीकृत है, उसके बाद अपना ग्राम पंचायत, नगर निगम या फिर जो भी गांव होगा उसका नाम, उसके बाद आपको कार्यालय का पता या और संस्था के कार्यक्षेत्र का एड्रेस आपको लिख लेना है। उसी के साथ साथ संस्था के अध्यक्ष का नाम, उसके पिता का या पति का नाम, उसका डेट ऑफ बर्थ लिख लेना है, उसके रेसिडेंशियल एड्रेस, मोबाइल नंबर और उसका आधार कार्ड भी लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर महिला स्व सहायता समूह है और महिला ही अध्यक्ष उपाध्यक्ष है, तो जो अगर महिला के नाम पे आप ले रहे हैं तो महिला ही उस दुकान की अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्य होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दें अगर महिला है तो, नहीं तो इसको क्लिक ना करके यहाँ पे डिटेल्स आप फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों उसका नाम, उसका जेंडर, उसके पिता का नाम, जाति, आधार नंबर फिलअप कर लें। उसके बाद पद, किस पद पे है वो संस्था में, उसके बाद रेसिडेंशियल एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पे ऐड कर दें। उसके बाद नीचे में आप लिख सकते हैं प्रबंधक की जानकारी, प्रबंधक का नाम, पिता का नाम, उसके उसका डेट ऑफ बर्थ, उसका निवास का एड्रेस, मोबाइल नंबर और आधार नंबर आप लिख लें। उसके बाद आवेदक संस्था के दुकान गोदाम का पता, जहां गोदाम आप ओपन करेंगे उसका डिटेल्स लिख लें। उसके बाद दोस्तों आवेदक संस्था के दुकान का स्वामित्व अगर स्वयं का है तो स्वयं का, किराया पर है तो किराया का, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आईएफएससी कोड आपको लिख देना है, अपने बैंक का, बैंक का अकाउंट नंबर लिख देना है, वही अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर कंफर्मेशन के लिख लेना है। उसके बाद आप कितना कैपिटल लगाएंगे, कितनी पूंजी लगाएंगे उसकी डिटेल्स फुल लिख देना है। आंशिक पूंजी, कार्यशील पूंजी और वार्षिक टर्नओवर आपको यहाँ पे लिख देना है। कहने का मतलब है कि आपने जो संस्था है आपके उसमें कितने आप आंशिक इन्वेस्टमेंट किए हैं उसका डिटेल्स यहाँ पे लिख दें, कार्यशील पूंजी कितना है उसको लिख दें और वार्षिक टर्नओवर कितना है आपकी संस्था का। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे लिख दें अन्य जो विवरण है वर्तमान में संस्था द्वारा किए जा रहे व्यवसाय का स्वरूप एवं विवरण, क्या कार्य आपकी संस्था वर्तमान में कर रही है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिख दें कि संस्था के दो जो अध्यक्ष और प्रबंधक हैं उनके विरुद्ध किसी थाने में कोई प्रकरण दर्ज है कि नहीं, अगर है तो यस कर दे, अगर नहीं है तो नो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। उसके जस्ट नीचे में आप लिख दे दोस्तों जिस ग्राम पंचायत या वार्ड हेतु आवेदन करना चाहते हैं, यानी आप लिस्ट देखें उस लिस्ट के हिसाब से जो ग्राम पंचायत यानी जिस गांव में आप जो गवर्नमेंट ration वितरण केंद्र है उसका रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं तो उसको आप यहाँ से जिला सेलेक्ट करें, जनपद पंचायत और गांव का नाम सेलेक्ट करके save details and upload supporting documents वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लें। तो जब आप सेलेक्ट करेंगे तो दोस्तों आपके पास जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है उसको अपलोड करना रहेगा। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहले जब आप आवेदन को पूरी तरीके से फिलअप कर लेंगे तो ऑनलाइन आवेदन की प्रतिलिपि फॉर्म ए ये डाउनलोड होगा, तो इसको निकाल कर आप सिग्नेचर करके अपलोड कर दें। संस्था के अध्यक्ष का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, जो संस्था का अध्यक्ष होगा, जो सोसाइटी है उसका जो अध्यक्ष है उसके एक passport size colour passport size photo upload कर देना है, जिसकी मैक्सिमम साइज तीस के बी होनी चाहिए जो फ़ोटो की साइज है। और अन्य जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे तो 300 के बी जे पी जी, पी डी एफ या पी एन जी फाइल होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों प्रबंधक का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, जो अध्यक्ष होगा उसका भी पासपोर्ट साइज फ़ोटो और प्रबंधक जो होगा उसका भी पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो संस्था होगी उसका जो पंजीयन प्रमाण पत्र मिलता है उसको भी आप अपलोड कर दें, उसको अपलोड करना कंपलसरी है। उसके बाद दोस्तों फ़ोटो युक्त पहचान प्रमाण पत्र जो voter ID, Aadhaar card, PAN card, driving licence आपको अपलोड कर देना है जो अध्यक्ष होगा। उसके बाद दोस्तों पते का प्रमाण पत्र, वोटर आईडी या फिर आधार कार्ड की कॉपी अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों दुकान या फिर गोदाम के स्वामित्व का प्रमाण पत्र, किराए पर अगर दुकान है तो किरायानामा और अगर आपके सेल्फ के नाम पे है तो खसरा की कॉपी अपलोड कर देना है। यानी गोदाम या दुकान जहाँ पे आप ओपन करेंगे उसका आप सेल्फ ऑनर हैं या फिर किराए पे है तो उसके लिए दो में से एक कोई डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। उसके जस्ट नीचे में एक आपसे ऑप्शन पूछा जाएगा संस्था के विगत वर्ष की ऑडिट रिपोर्ट, इसको भी आप अपलोड कर दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आवेदक संस्था के अध्यक्ष प्रबंधक के विरुद्ध कोई आपराधिक प्रकरण दर्ज न होने की दशा में शपथ पत्र, तो आप एक शपथ पत्र क्रिएट करें जिसमें यह लिख दें कि आप यानी जो अध्यक्ष है उनका नाम और जो प्रबंधक होगा उनका नाम लिख के उनके ऊपर किसी भी थाने में कोई भी आपराधिक प्रकरण दर्ज नहीं है। ये सारी डॉक्यूमेंट अपलोड करके आप जब सबमिट करेंगे तो आपके सामने एक रिसिप्ट जनरेट होगी। उसी रिसिप्ट को आप जब ले जाकर अपने नियरेस्ट में जो ऑफिस होगी, फूड ऑफिस होगी जो, वहाँ पे जब वेरीफाई करवाएंगे तो उसके हिसाब से आपको जो शॉप का आवंटन कर दिया जाएगा।